हेलो एवरीवन, तो आज हम इस वीडियो के द्वारा गुजरात बोर्ड का हिंदी जो कि क्लास ट्वेल्थ का है, इसके चैप्टर नंबर सेवनटीन नींव की ईट हो तुम दीदी को पढ़ रहे थे। इसके हमने अभ्यास कार्य पार्ट वन को इससे पहले वाले वीडियो में देखा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप उस वीडियो को देख लें ताकि आपको इसके जो क्वेश्चन आंसर है पहले के वो समझ में आ जाए। जो भी विकल्प वाले प्रश्नोत्तर है, एक वाक्य वाले प्रश्नोत्तर है और दो से तीन वाक्य वाले प्रश्नोत्तर है। तो अगर आपने उस वीडियो को ना देखा हो या फिर आपने इसके चैप्टर को नहीं समझा है तो आप इससे पहले वाले वीडियो में देख सकते हैं। आप पहले इस चैप्टर को अच्छे से समझ लें ताकि आपको ये क्वेश्चन आंसर करने में आसानी हो। तो आइए इसे हम स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर सविस्तार लिखिए। फर्स्ट क्वेश्चन है, दीदी को दिए गए एक एक रूपक की क्या विशेषता है? दीदी को पीपल कहा गया है, नदी कहा गया है, चट्टान कहा गया है। तो ये सब जो उपमाएं उनको दी गई है वो उनकी क्या-क्या विशेषता है सब इसमें हमें बताना है। कवि ने दीदी के लिए पीपल, डिबरी, नदी, चट्टान तथा घर की नींव की ईंट की उपमाएं दी हैं। यदि दीदी पीपल होती तो भाई उसकी घनी हरी टहनियों में हारिल के रूप में बसेरा लेता। दीदी ढिबरी थी जिसके उजाले में भाई ने पहले पहल अक्षर सीखे। यदि दीदी नदी होती तो भाई नदी की सीप बनकर मोती उत्पन्न करता। दीदी चट्टान से दृढ़ निश्चय वाली थी जिसने लोगों का जीवन संवारा था। दीदी अपने दूसरे घर की नींव की ईंट हुई है और वह अपनी नई दुनिया बसाएगी। तो दीदी को क्या-क्या कहा गया है? पीपल, डिबरी, नदी, चट्टान, घर की नींव की ईंट, ये सारी उपमाएं दी गई हैं। कहा गया है कि यदि आप पीपल का वृक्ष हो तो उसके नीचे घनी हरी टहनियों में हारिल पक्षी जो कि उसके पीपल के छांव में बसेरा लेता है, मैं वो होता। अगर दीदी डिबरी होती तो मैं उजाले में पहले पहल अक्षर होता जो सीखा था मैंने डिबरी में दीदी के द्वारा ज्ञान दिया गया पहला अक्षर। यदि दीदी नदी होती तो मैं उस नदी की सीप बनकर मोती उत्पन्न करता। यदि दीदी चट्टान से दृढ़ निश्चय वाली होती तो मैं भी लोगों का जीवन उसी प्रकार से अनुशासित करता। और दीदी जैसे चट्टान की तरह समान थी या चट्टान के समान थी किस चीज़ में? अनुशासन को लेकर। और उन्हीं अनुशासन के कारण दीदी ने लोगों के जीवन को संवारा था। और अब दीदी दूसरे घर की नींव की ईंट हो गई है और अपनी नई दुनिया बसाएगी। दूसरे घर में अपने ज्ञान को, अपने किस्से कहानियों को, अपने अनुभव को बताएंगी और उन्हें सिखाएंगी। सेकंड है, कविता का केंद्रीय भाव समझकर लिखिए। क्या कहना चाहता है इसमें कवि? प्रस्तुत कविता में दीदी के अद्भुत प्रदेय का वर्णन किया गया। दीदी ने किस प्रकार से ज्ञान को बांटा है, अपने अनुभव किस्से को बताया है, बच्चों को कैसे संस्कारित किया है। दीदी ने बच्चों के जीवन को संस्कारित किया है और उन्हें ज्ञान दान दिया है। उन्हें दीदी का व्यक्तित्व महान आदर्श लगता है, जिसमें उन्हें पीपल की छां, डिबरी के प्रकाश, चट्टान जैसे विश्वास तथा नींव की ईंट की झलक दिखाई देती है। तो ये कविता में दीदी ने बच्चों को ज्ञान दिया है, उनके जीवन को संस्कारित किया है, उनके व्यक्तित्व को संवारा है। एक आदर्श जीवन लगता है बच्चों को दीदी का, किस प्रकार से, जिसमें उन्हें पीपल की छां, डिबरी के प्रकाश से, चट्टान जैसे विश्वास से और नींव की ईंट से, इन सभी की झलक दीदी में दिखाई देती हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित पंक्तियों का आशय स्पष्ट कीजिए। घोंसले नहीं बनाए हमने, बसे नहीं आज तक, कठिन है हमारा जीवन भी तुम्हारी तरह ही। उत्तर है, अपने दूसरे घर की दुनिया बसाने वाली दीदी को पुराने दिनों की याद दिलाते हुए बच्चे कहते हैं कि कहीं एक जगह टिककर वे रहे नहीं। उनका जीवन भी दीदी की तरह ही बहुत कष्टमय है, पर उन्हें इस तरह अपना जीवन जीना मंजूर है। इसमें उन्होंने कहा घोंसले कभी बनाए नहीं, कभी अस्थायी ठिकाना उनका नहीं था। जैसे दूसरे के घर को बसाने वाली दीदी, दूसरे के परिवार में चली जाने वाली दीदी अपने पुराने दिनों को, दीदी को पुराने दिनों की याद दिलाते हुए बच्चे कहते हैं कि कहीं एक जगह टिककर वे भी कभी नहीं रहे और उनका जीवन भी दीदी की तरह ही कष्ट में रहा, बहुत ही आसान या स्मूथली नहीं चला है, सरलता से उन्होंने अपना जीवन यापन नहीं किया है, बहुत कष्ट उठाए हैं। और उन्हें भी, यानी उन बच्चों को भी कह रहे हैं वो बच्चे कि हमें भी इसी तरह का जीवन जीना मंजूर है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि ये जो चैप्टर है आपका ये समाप्त होता है। उम्मीद है आपको ये चैप्टर के क्वेश्चन आंसर और ये चैप्टर समझ में आए होंगे। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना ना भूलें। Thank you.